प्रयागराज में कुम्ब मेला लगा हुआ है जिसके लिए यूपी की योगी सरकार ने 42 करोड रुपे आवंटित किये हैं जो वर्ष 2013 में आयोजित महा कुम्ब के बजट का 3 गुना है वहीं CII के मुताबिक कुम्ब से उत्रप्रदेश सरकार को 1200 अरब रुपे का राजस्व मिलने की उम्मीद है इस मौके पर हम एक और चौकाने वाली बात बताने जा रहे हैं दरसल इलाबाद स्तित शेत्रिय अभी लेखागार में मौजूद दस्तावेस के आकड़ों के मुताबिक 1882 के कुम्ब में 20,228 रुपे खर्च हुए थे इसकी तुलना में मेले से कुल 49,840 रुपे की आमदनी हुई आप खुद समझ सकते हैं कि 1882 के तुलना में आज कुम्ब मेले में 2.1 अरब प्रतीशत ज्यादा पैसे खर्च हो रहे है वहीं अगर आमदनी की बात करें तो 24 अरब प्रतीशत ज्यादा कमाई हो रही है यही नहीं CII की एक रुपोर्ट के मुताबिक 15 जनवरी से 4 मार्च तक आयोजित होने वाला कुम्ब मेला के आयोजिन सी जुड़े कारियों में 6 लाग से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलने वाला है निउस ब्यूरो